रानो चडिया की साधी जंगल के सबसे अमीर पक्षी के साथ होती है इसलिए वो खुस थी क्यूंकि माईका तो उसका बहुत गरीब था दो वक्त का खाना भी बड़े कठनाईयों से मिलता था मैंने पिछले जनम में बड़े पुन किये होंगे जो टुन्नो जैसे पड़े लिखे और बड़े दिलवाले पती मिले और मुझ गरीब को अपना जीवन साथी चुना ऐसे सोचते सोचते आखिर रानो अपने ससराल पहुँच जाती है बड़ी तैयारियों के साथ रानो का मेरी इकलोती बहु है खातिर्दारी में कोई कमीना रहने पाए जरा अच्छे से ध्यान रखना लाखों में एक है मेरी रानो टुन्नो चड़े की मा रानो से बहुत प्यार करती थी इस तरह से रानो अपने ससराल में बहुत खुश थी एक दिन टुन्नो चड़ा औफिस से चल्दी घर आता है रानो जी आज मुझे नौकरी से हटा दिया गया मेरी जगा एक विदेशी चड़ेने ले ली तुन्नो जी आप चिंता ना करें कल आप फिर से जाकर अपने मेनेजर से बात करना वो आपको नौकरी पर दोबारा से रख लेंगे मेरी भोली रानो मैं किसे ब में मुझे दूसरी नौकरी मिल जाएगी अपनी पतनी रानो को समझा कर टुन्नो चिड़ा सहर वाले जंगल चला जाता है वो कैई जगह अपनी डिग्रिया दिखाता मगर कोई भी उसे नौकरी पर नहीं रखता इस तरह से काफी समय बीत जाता है उन्हें दो बेटियां भ कोई हाथ का काम सुरू कर दें मतलब क्या है आपका मैं गोल गप्पे यह समोसे बेचू मेरे जितना पढ़ा लिखा पक्षी इस पूरे जंगल में नहीं है ये काम मुझसे नहीं होंगे तुन्नो जी कोई कम छोटा या बड़ा नहीं होता मैं तो कहती हूँ आप कुछ कर वरना ये हमें कहीं का नहीं छोड़ेगी तुझसे तो ठेला लगवाने का सोचती है मुझे कहीं कटोरा लेकर रोड़ पे न बिठा दे माजी आपैसी बाते क्यों कर रही हो मेरा ये मतलब नहीं था रानो चड़िया की बात उनमें से कोई नहीं सुनता और अपने अपने कामों में लग जाते हैं अब टुन्नो चड़ा अपनी मम्मा के बैंक से पैसे लेकर खर्च चलाने लगा मगर जमा किये हुए पैसे जैदा कहां चल पाते हैं वो भी कुछी समय में खत्म हो गई थे अब तो वो परिवार दो वक्त के बोजन के लिए भी तरसने लगा था र रानो जी मुझे दूर सहर में नौकरी के इंटर्व्यू के लिए जाना हैं तो ये 500 रुपे मुझे दे दें क्राइबाढ़े में काम आएंगे घर में बस यही रुपे हैं इन्हें सभाल कर खर्च करना ऐसे कहकर रानो वो 500 का नोट टुन्नू चड़े को दे देती है तुन मैं नहीं चाहती जो गरीबी मैंने देखी है वो मेरी बेटियों को भी देखनी पड़े रानो हमारे घर की बहुए काम नहीं करते बेटा ये मेरे कुछ आखरी जेवर है इन्हें तु बेच आ और घर का रासन लेया तब तक तुझे नौकरी मिलेगी तब तक काम चल हैं जेवर लोटते समय एक बदमास के मुह से नकाब हट जाता है अरे बल्लू तुम तुम चोरी डकैती करते हो अरे बल्लू उसे गूर क्यों रहा है जल्दी से चाकु मार वरना ये सब को बता देगा हम चोरी करते हैं ऐसे कहकर उल्लू बदमास टुन्नो चड़े को मार द ही है बच्चियों ने भी सुबा से कुछ नहीं खाया मैं चाय कहां से बनाओं ये क्या हो गया मेरे परिवार को मैं सुंदर्वन के जंगल जा रही हूं अपना और बच्चियों का ख्याल रखना मा जी आप इस हालत में कहां जा रही हो मुझे बता कर तो जाएं बहू घर मे खाने को कुछ नहीं है बजार से थोड़ा खाना रुपिया ही मांग लाऊंगी और वैसे भी मैं तो बड़ी भूड़ी हूँ इस काम में कोई सरम नहीं अपनी माजी की ऐसी बाते सुनकर रानो चुड़िया की आँखे भार आती हैं माजी मेरे होते हुए आप ऐसी बाते क्यो कर रही हो मैं अभी जिन्दा हूँ अपने होते हुए तुमें भीक मांगने नहीं दूंगी बेटा घर की हाला तो तुम अच्छे से देख रही हो खाने को कुछ भी नहीं है ऐसे में हम क्या करें इन बच्चियों का पेट भी तो भरना है माजी आप चिंकी मिंकी के पास वो कैई जगह अपनी आप बीती सुनाती है मगर उसे कहीं भी काम नहीं मिलता और आखिर में उसकी मुलाकात अपनी बच्चपन की सहेली से होती है रानो तुने मुझे पहचानतों लिया है ना मैं गोरी हूँ तेरे स्कूल की सहेली हाँ गोरी मैं तुझे कैसे बूल सकती ह रानो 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 भगवान ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा तु मेरी तरह चूड़ी बेजने का काम सुरू कर इसमें मुनाफ़ा अच्छा होता है और पहले दिन से ही कमाई सुरू परन्तु मेरे पास तो एक रुपिया भी नहीं है फिल मुझे चूड़िया कौन देगा रानो जब सला मैंने दी है तो रुपिये भी मैं ही दोंगी जब तेरा काम अच्छे से चल जाए तो वापस कर देना गोरी तेरा बहुत बहुत धन्य वाद वरना मेरी तो सारी उम्मीदे ही तूट चुकी थी रानो अगर धन्यवाद ही कहना है तो मेरे पैसे बापस कर अरे पगली तू तो मेरे बच्पन की सहेली है आज मुझसे मिली मेरे दिल को बहुत खुसे मिली चल अब चोड़िया लेने चलते हैं फिर अख़टा पक्षी उसी से चोड़िया खरीदना पसंद करती हैं वो कुछी दिन की कमाई से अपने घर की आर्थिक सित्ती सुधार लेती है माजी ये पैसे रख ले मैं चोड़िया बेचने जा रही हूँ अगर किसी चीज की जरूरत पड़े तो खरीद लेना और अब बिल्कुल चंत करना मेरा चोड़ी वाला काम बहुत अच्छे से चल रहा है बेटा मैं तो सोच रही हूं तो चोड़ियों की दुकान घर में ही खोल ले तेरे जाने के बाद बहुत घ्राक आते हैं चूड़ी लेने माजी ये तो आपने बहुत अच्छा सोचा है ऐसे में आपका और चूड़ी खरी दी जाती है इस तरह से रानों का चूड़ी वाला काम बहुत अच्छे से जम गया था गोरी ये ले मिठाई और अपने पैसे अगर उस दिन तू मुझे न मिलती तो सायद पता नहीं क्या होता तेरी वजह से मेरा काम बहुत अच्छे से चल रहा है सच में र इसलिए बुरे वक्त से हार ना माने बलकि डटकर उसका मुकाबला करना चाहिए ताकि पीछे आपको नहीं आपके बुरे वक्त को हटना पड़े आपका धन्यवाद जगू बेटे हमारी खुद की समोसे की दुकान होते हुए भी एक-एक समोसे को तरस्ते हैं हम पता नहीं तुमारे पापा का लालच कब खतम होगा मम्मा इससे अच्छा तो पापा का जूते गाठने वाला काम था कम से कम देख कर खाने का मन तो नहीं करता था जगू तू तो फिर भी खा लिया करता था मम्मा आप तो मेरा मजाक उड़ा रही हो मैं जा रहा हूं सकूल फिर अब तो तेरे मजे ही मजे होंगे वो कैसे बुलबुला मैं कुछ समझा नहीं यार अब तो तु खूब समोसे खाता होगा तेरे पापा ने समोसो की रहडी जो लगाई है बुलबुले की यह बास सुनकर जगू कववा जूट बोलता है हम अभी तुम सब को थोड़ा मजा खाता हूँ हाँ दोस्त मैं तो खूब समोसे खाता हूँ जितना मन करें उतना खाता हूँ जगू तु एक बार में कितने समोसे खा लेता है कम से कम आठ समोसे खा लेता हूँ दो सुभा को तीन जाने के बाद और तीन सोते समय जगू की यह बास सुनकर सभी बक्षी चुप कर जा जग्गू, तेरी बाते सुनकर मेरा लंच खाने का मन नहीं करेगा, अब चुप हो जा। जग्गू, फिर तो लंच में भी समोसे ही लाया होगा। जग्गू थोड़ा सोच में पड़ जाता है, और बड़ी चालाकी से टिफिन खोलते हुए बोलता है। मेरा लंच में समोसे खाने का मन नहीं होता, इसलिए मैं ममा से खिचडी बनवा कर लाया हूँ। जग्गू इतराते हुए सारी खिचडी खा लेता है, और बाकी के बच्चे भी मन मार कर अपना अपना टिफिन खा लेते हैं, और छुट्टी होते ही सभी बच्चे अपने अपने घर को जाते हैं। पूरे दो हजार के समोसे बिचे हैं, ये ले गोरी और इन्हें समाल कर रख दे, एक भी खर्च न हो जाए। समोसे बना लेता है, और सारे समोसे लेकर बेचने चला जाता है, वो जग्गु और गोरी के लिए एक भी समोसा नहीं छोड़ता। मम्मा, मेरे दोस्त समझते हैं, मैं खुब समोसे खाता हूं, परन्तु उन्हें क्या पता, हमें आदा समोसा भी नहीं मिलता। कोई बात नहीं मेरे बेटे, ऐसे ही जूट बोल दिया करो, कम से कम इज़त तो बनी रहेगी, तो खुब समोसा खाता है। फिर जग्गु कववा भी सकूल चला जाता है, आज तो सभी पक्षी दोस्त फैसला कर चुके थे, वो आज जग्गु के समोसे खा कर ही रहेंगे। जग्गु तू तो दिन भर समोसे खाता है, लेकिन आज हमें भी समोसे खवाने ही होंगे, आखिर तुमारे पापा की दुकान है, और हम सब तेरे पक्के दोस्त। बुलबुले की यह बास सुनते ही जग्गु का वच्च पहो जाता है। क्या हुआ जग्गु तुम हमें अपने समोसे नहीं खिलाओगे। हाँ हाँ क्यों नहीं, जरूर खिलाओंगा, कल पक्का आप सब के लिए समोसे लाओंगा। जग्गु की यह बास सुनते ही सबी पक्षी बच्चे बहुत खुस होते हैं, परन्तु जग्गु कववा तो बहुत बड़ी चिंता में था। कुछ भी हो जाए, अपनी नाक नहीं कटने दूँगा, कल सब को समोसे खिला कर रहूंगा। फिर जग्गु कववा छुती होते ही अपने पापा की दुकान पर चला जाता है। समोसा समोसा करता रहता है। जग्गु तो डाट खाकर चुप चाप घर आता है, और समोसे चोरी करने का प्लान बनाता है। पापा, आपने मुझे मजबूर किया है, वरना में एक अच्छा बच्चा था। हर दिन की तरह कालु कववा समोसे बना लेता है। जैसे ही कालु कववा अपनी रहडी त्यार करता है, जग्गु चिप से चार समोसे चुरा लेता है, और सकूल भग जाता है। आज तुम सब के लिए समोसे लाया हूँ, ये देखो, गरम गरम है, जल्दी से टिफिन बंद कर दो, टीचर जी आ रही है। 91, 92, 93, 96, अरे चार समोसे गायब हैं, कहां गए मेरे चार समोसे, मैंने तो हर एक टोकरी में 100 समोसे रखे थे, कोरी ओ गोरी जल्दी से बहर आओ, क्या हुआ, क्यों दहड मारे जा रहे हो सुबा सुबा, कोरी मेरे पूरे चार समोसे निकालो, जो तुमने खाए हैं, ओय काल मैं तो काफी देर से अंदर आटा गूत रही थी, फिर आपके समोसे कहां से चरा लिये मैंने, ये, ये उस सैतान जगू का ही काम होगा, कल आया था दुकान पर, मैंने वहां से समोसे नहीं दिये, तो चोरी करके ले गया, जाता हूँ, अभी जाता हूँ फिर कालू कवा तुरंत ही जगू के सकूल पहुच जाता है, अपने पापा को सकूल के अंदर देख, जगू तो घबरा जाता है, टीचर जी, जरा जगू का बैग तो ला कर देना, दरसल वो गलती से मेरा जरूरी सामान ले आया है, मैं वही लेने आया हूँ जगू बेटा, आपके पापा आये है, अपना बैग लेकर जाओ, जगू कवा डरते हुए अपना बैग कालू कवे को थमा देता है, कालू तो जल्दी से उसका टिफिन चेक करता है, मिल गए, मिल गए मेरे समोसे, अच्छा हुआ, जो मैं समय पर आ गया, वरना ये सारे हज कर जाता, और मेरा बहुत नुक्सान होता, फिर कालू कवा वो समोसे वाला टिफिन ले जाता है, जगू तो सिर्फ अपने पापा का मूँ देखता रह जाता है, वो अपने दोस्तों को अपने पापा की कंजूसी के बारे में बता देता है, पापा ने मुझे आज तक एक सम कौसा नहीं खाने दिया, इसलिए मैं समोसे चुरा के लाया था, जिने पापा यहां से भी लेकर चले गए, हमें माफ कर दे जगू, हमारी बजा से तुने समोसे चुराए और डाट भी मिली तुझे, कोई बात नहीं जगू, मेरी मम्मा को समोसे बनाने आते हैं, मैं कल आप सब को जी भर कर समोसे खिलाऊंगा, फिर कुक्कू छुट्टी होते ही घर जाता है, और अपनी मम्मा को कालू कव्वे की सारी बाते बताता है, ये कालू तो बहुत कंजूस है, बताओ, बच्चों के समोसे भी छीन कर ले गया, कोई बात नहीं कुक्कू, मैं कल तुम सब द बच्चों को बाट देता है, और सभी पक्षी बच्चे खुसी-खुसी समोसे खाते हैं, आपका धन्यवाद। अपने पती को खुब आवाज लगाती है, लेकिन तुन्नू चड़ा तो नहीं आता, चड़िया को ऐसे भीगते देख एक कबूतर जो की वहां से गुजर रहा था, वो उसके पास आता है, आप इतनी तेजबारिस में किसको आवाजे लगा रही हो, यहां कोई नहीं आने व बस उनी को बुला रही हूँ, चड़िया की ऐसी बाते सुनकर कबूतर इधर उधर नजर भुमाता है, तभी उसे नदी के पानी में एक टूटा हुआ पंख दिख जाता है, चड़िया बहन कहीं वो पंख आपके पती का तो नहीं है, चड़िया पंख को देखते ही समझ जा कि उसका पती नदी के पानी में बह गया और रोते हुए उस पंख के पास जाने लगती है, नहीं चड़िया बहन, आप ये गल्ती कभी मत करना, नदी का पानी बहुत तेज बह रहा है, और ये बारिस और हवाई भी बहुत तेज हैं, ऐसे में आपका नदी के पास जाना खत पानी में बह जाओगी, फिर आपके बच्चों का क्या होगा, इस तेज तोफान में कोई उन्हें भोजन तक के लिए नहीं पूछेगा, फिर तमारे बच्चे भी भूखे मर जाएंगे, कब उतर की यह बास सुनकर चड़िया नदी में जाने से रुक जाती है, और अपने आपका इंतजार कर रहे थे, अब जल्डी से हमें भोजन दो, बहुत तेज भूख लगी है, चड़िया अपने बच्चे की बात सुन कुछ नहीं बोलती, तब ही उसका दूसरा बेटा भी कहने लगता है, ममा हमें जल्डी से भोजन दो, कितनी देर से भूख लगी है, और आप कुछ बोलती क्यों नहीं हो, और पिता जी कहा है, आप दोनों थोड़ा इंतजार करो, क्या पता भोजन पिता जी के पास हो, चड़िया अपने बच्चों की ऐसी बाते सुन रोने लगती है, ममा, आप रो क्यो रही हो, आपको सायद भोजन नहीं मिला होगा, तो कोई अब हम आपसे बोजन को नहीं कहेंगे, आप चुप हो जाएए, हाँ ममा, आप चुप हो जाएए, हमें भूक नहीं लग रही, और जब हमें भूक लगेगी, तब हम बारिस का पानी पी लेंगे, पर आप रोये मत, अपने बच्चों की बाते सुन चड़िया उन्हें बता लेती है, कि उनके पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे, वो कैसे नदी के पानी में बहे गए, या हमारे पापा मर गए, ये सब हमारी वजह से हुआ है, ना हम इस तेज बारिस में भोजन की कहते, और ना ही ममा पापा घर से बाहिर जाते, ये कहकर सारे बच्चे जोर जो से रोने लगते हैं, ऐसे ही कुछ दिन बीट जाते हैं, लेकिन बारिस रुखने का नाम नहीं लेती, अब चडिया के बच्चे भूख से तडपने लगे थे, नहीं, मैं अपने बच्चों को भूख से मरते हुए नहीं देख सकती, मुझे कहीं से वी भोजन का इंतजाम करन होगा, ऐसे सोच कर चडिया अपने घोसले से बाहिर चली जाती है, और आसपास देखने के बाद उसे बारिस और तूफान के सिवा कुछ दिखाई नहीं पड़ता, अब मैं क्या करूं, जंगल से तो भोजन कभी नहीं मिलेगा, किसी पक्षी से थोड़ा भोजन उधर करती है, गोरी जी चडिया को थोड़ा भोजन दे देते हैं, आखिर बुरे बक्त में वो भी तो हमारी मदद करती है, आप पागल हो गए हो, जो इस बारिस के मौसम में चडिया को भोजन देना चाहते हो, चाहिए कुछ भी हो, मैं उसे भोजन नहीं दोंगी, परन्तु गो तो मेरी मरजी के बिना उस चडिया को थोड़ा सा भी भोजन दिया, तो मैं आपको घर से बाहर निकाल दूँगी, कालू कववा गोरी की यह बात मान लेता है, और चडिया से भोजन के लिए मना करता है, माफ करना चडिया बहन, लेकिन मेरे पास भी आपको देने के लिए भोजन नहीं है, यह सुनकर चडिया वहां से चली जाती है, और मिठु तो ते का दरवाजा खट खटाती है, मिठु भईया, कुछ दाने मेरे बच्चों के लिए दे दो, वरना वो सब भूक से मर जाएंगे, उन्होंने कई दिनों से कुछ नहीं खाया, चडिया बहन, जो थोड़ी देर पहले आ जाती, तो मैं आपको दाने जरूर दे देता, चडिया बहुत दुखी मन से रात होने पर अपने घर लोट जाती है, और अपने बच्चों को भूके सोते देख वहीं बैठ कर रोने लगती है, इधर कालू कव्वे को भी नीद नहीं आ रही थी, वो तो बस चडिया के बारे में ही सोच रहा था, मैं क्या करूँ, जब से चडिया को खाली हाथ लोटाया है, तब से बहुत परिसान हूँ, मैं चडिया के मदद करना चाहता हूँ, लेकिन ये गोरी तो सोने का नाम ही नहीं ले रही, कालू क्या सोच रहे हो, क्या आपको नीद नीद नहीं आ रही गोरी जी नीद तो बहुत तेज आ रही है बस सोने ही वाला हूं ऐसे कहकर कालू कव्वा अपनी आखे बंद कर लेता है और जूते को गहरी सांस लेकर सो जाता है ये देखकर गोरी कव्वी भी सो जाती है कुछ देर बाद कालू कव्वा उठ जाता है वो गोरी कव्वी को अवाज देता है मगर गोरी कव्वी तो गहरी नीद में सो चुकी थी अच्छा हुआ जो ये गोरी कव्वी सो गई अब जल्दी से चड़िया के घर जाता हूं और उसके भूखे बच्चों को भोजन खिलाता हूं ये कहकर कालू कव्वा एक पोटली में भोजन बांध लेता है और जल्दी से चड़िया के घर जाता है वह देखता है कि चड़िया के बच्चे भूख से तडप रहे थी अरे बच्चो जल्दी से मेरे पास आओ और ये भूजन खालो लड़ू और खिचडी लाया हूं सारे बच्चे भूजन देखते ही कालू कव्वे को गिर लेते हैं और जल्दी जल्दी से भूजन खाना सुरू करते हैं चिडिया बहन आप भी जल्दी से ये भोजन खालें बोरी से छपा कर लाया हूँ कालू भाया आपने भोजन लाकर बहुत अच्छा किया वरना मेरे बच्चे भूख से मर जाते मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी चिडिया इसमें कौन सा एहसान के बात है जब हमारा घर तोट गया था तो आपने तेज तुफान में हमें अपने घर में रहने दिया और तो और अपना भोजन भी खिलाया था ऐसे कालू कवबा और टूनी चिडिया एक दूसरे का एहसान जता रहे थी के तभी वहाँ पर गोरी कवी आ जाती है जो की बहुत गुसे में थी कालू तुझे तो मैं बाद में देखूंगी पहले इस चडिया को बताती हूँ क्यों चडिया मेरे पती से भोजन मंगा कर खाने में तुझे सरम नहीं आती जो गपा गप खाए जा रही है गोरी वहन मैंने कालू भहिया से भोजन नहीं मंगाया वो तो खुदी मेरे घर भोजन लेकर आये थे जिसके कारण मेरे बच्चों की जान बची है हाँ गोरी मुझसे बिचारी चडिया का दुख देखा नहीं गया और नहीं मुझे नीद आ रही की मैंने सोने की खुब कोशिस की इसलिए मैं चडिया को भोजन देने खुदी ही आ गया ठीक है तो अब रहो चड़िया के ही घर में मैं तो जा रही हूँ और घर आने की कोशिस ना करना वरना मैं टांगे तोड़ दोंगे आपकी ऐसे कहकर गोरी कवी वहां से चली जाती है कालू कव्वा तो बहुत धर गया था वो लोटकर अपने घर तक नहीं जाता और वो चिड़िया के घर में ही सो जाता है और गोरी कवी भी अपने घ Finnish में लेट जाती है लगातर बारिस होने के कारण उनके घर की छत कमजोर हो चुकी और गोरी कव्वी के ऊपर तूट कर गिर जाती है गोरी तो अपनी जगा से हिल भी नहीं पाती कालू जी भगवान के लिए वापस आ जाओ और मुझे यहां से बाहर निकालो मुझे बहुत चोट लगी है गोरी कव्वी पूरी रात वहीं घोसले में पड़ी रहती है लेकिन कोई उसकी मदद को नहीं आता चड़िया बेहन अब मैं घर जाता हूँ सायत गोरी का गुसा अब सांत हो गया हो ऐसे कहकर कालू कव्वा अपने घर चला जाता है कालू को देखते ही गोरी कव्वी राहत की सांस लेती है और कालू भी गोरी को जल्दी से घोसले से बाहर करता है गोरी ये सब कैसे हुआ और आपको तो बहुत चोटे लगी है चलो मैं आपको बैद के पास ले चलता हूँ कालू जी मुझे माफ कर दो मैंने आपको घर नहीं आने दिया और चड़िया को भोजन देने के लिए भी मना किया सायद भगवान ने मुझे इसी की सजा दी है आपने चड़िया को भोजन दिया इसलिए भगवान ने आपकी रक्षा की इस तरह से गोरी कवी को अपनी गल्टी का एहसास हो जाता है और उस दिन के बाद गोरी भी दूसरों की मदद करने की ठान लेती है तो प्यारे दोस्तों हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है जो दूसरों की मदद करता है भगवान उसे हर बुराई से बचाता है